अबार्म दरिला वस्रात वस्राम आला आशरत ताथ वर्ट विमु रूश्रीं मुल्षापी जश्में अन्माबात किसकी दफ़ा हमने सोजी के हवाले से कुछ इतिलाई उस्दूरों पी ती किसकी दफ़ा के कुछत दूरों को हम वड़ा सर्षिर्णाइस कटें हैं कि हम ने यह बार डिसकस की झा हम दीनी इलम को मुतालिया करने जा रही हैं और दीनी इलम को हमने के डäreगरड़ाइज किया था दो किसमों होगे अगर हमें इत अच्छा आलिया नीज बनना चाहती है तो हमें मारून होना चाहिए कि हमें किन उलूम पर उतोर होना चाहिए तो दीनी उलूम की बेसिकले दो किसमे हैं उलूमि आलिया और उलूमि आलिया आलिया अलूम से है तो आली उलूम जो कैसल मक्सूल है अल्लाह की किताब वुटाब अबयाद हम आधिश की किताब शुनत का इंजिसे हम कहते. दूसरा हमने जो भ्यान कियाता नहीं में आलिया, यह वो लूँखे आला एक पूली की ते हस्याद रख जदें. किने इलू को संदिने के लिए, यह नि किताब संद पसुनित के लिए हैं कि इसमें वेशेगरली दो फिसन के उलू है एक और जो कि रसुल के उलू हैं और एक और лекज़गत से मतालिए हैं सुदान सलाब आलिए है उसूल के उलूब इसको हमने फिर आगे का नगराइस किया था चार इसों में एक ये तफसीर के उसूल के हैं यह जिसे हम उसूले तफसीर कहते हैं दूसरा हदीस के उसूले हदीस कहते हैं दूसरा फिप के उसूले फिप कहते हैं और जो था हमने बहाथ के थी आपिदा के बारे में न्यादी एकसुल आपिदा है लोगत को भी हमने विस्कस किया था कि लोगत के चाल हुम्म में इसमें गयर गर्ण़ारे डिस्कस करते हैं सीगा कैसे बनता है iç juice करते हैं दूसरा नहुकाई, तीसरा बलावत काई, पसाहत बलावत से ये लफ्स निकला है, और चौता आप मन देखाई, यहीं जुबान तो कैसे आप लोजिकल बना सकते हैं, लोजिक को आप कैसे अपनी जुबान में दाखिका सकते हैं, बेसिक हली ये दस किसम की उलूम है, जिनके पारे में हम ये कहते हैं कि ये दीनी जुबान है, तो 25 में दूदर से निजामी वगारा पढ़ाया जाता है, बेसिकली इनी दस उलूम के गिद्ध, उनके तमाम मजामी, तमाम सब्जेक्ट्स पर गूम देने, तो गोया इन दस उलूम में रुसूल हासिल कर देने का मत्तली है कि आपने दीनी एलम में उसूफासित रादे है, तो हम सबसे पहले उसूल के उलूम से शुनु करेंगे, अपने उसुन को, फिर उसके बाद हम रुगत के उलूम दिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद हम जहाँ किताब उसुनत की उबर इन चीज़ों की अप्लिकेशन करें सूल की उलूम की और रुगत की उलूम की ताकि हम इन पुरूम की उशनी में किताब उसुनत को समझ सकें। आज हमें जो डिस्कस करना है, वो हमारी एक बहस चली थी, यह तो हमारा एक प्लासिंगल उर्परस्पेक्ट्रिव है, कि आपने दीनी उलूम को, हमारे हैं एक तो रवाइदी को से मंजर है, उसमें आप समझ रहे हैं कि दीनी उलूम को आप कैसे कैटेग्राइज का सब्सक एक परसी मंतर है दीन को समझने का जदीद, मतलब जिसे कुछ मॉडरन लोगों ने मतारिफ करवाया है, उस एक बास लिए जदीद मतलब, इतने भी बियानी हैं दीन के, मॉडरनिस्तों के, उसको समझने की इतवार से भी अगर हम कैटेग्राइज करें दीनी उलूम को, तो तार कि हम उनकी बात भी आसानी से समझ सकें और अपनी ख्लासिकल रिवायद को भी आसानी से समझ सकें तो बीम को दो दो इस्सों में तक सिंग किया लिया है एक रिवायद और दूसरा फाहन तो मागरेप ने भी जो है यह तो चीज़े बेसिक शुमात होती है रिवायद नेरेशन और फाहन अंडर्स्टेंड हर्मनियूटिस हर्मनियूटिस तो रिवायद यह बेसिकली तो रिवायद यह बेसिकली दीन की रिवायद दीन का आगे नतल होना दीन हम तक कैसे पहुंचा अल्ला के रसूल से हम तक कैसे पहुंचा आज हम 1400 साल बार आज किस मौशरे में मौशुरे में वोगूज हैं तो जो दीन आप से नतल हुआ है अब हम उसको एमान ले आए तो हमारे और आप से सलम के रिव्यान 1400 साल का वक्फा है तो दीन कैसे नतल होता है एक नसल से दूसरी नसल तक कैसे ट्रांसफर होता है इसको हम भिवायद कहते हैं दीन का ट्रांसफर हो दूसरी चीज़ा हमने डिस्कस की भी दीन का फैन मिजिए निया दीन को हम Kैसे समझते हैं विसीक guoston हमे सबसे पहरी चीज़ क्यों हो ट्राहाराहर से हम उसुल किराहर चाहिसक्ते है रुसूल किराहर चैसे नतल होता यह चीज़ आप उसूल किराहर किया सकते हैं तो किराद के नकल होने के बन्या दिया हैंडंकिया गया है दूसरी चीज भी है, अब ये तो होगी है, कि किराद के इसे कrios होने करी किराद के लादे किराद के किताब के मिस्कुत होने है जुज़र यह है कि हदीस कैसे नकल हुई इसको हम कहते हैं उसूल इखादीस और यह उसूल इखादीस की बिताब यह इसको मुस्तलाव इखादीस की कहते है तो मुस्तलाव इखादीस यह उसूल इखादीस की बिताबों में हम यह विसक्स करते है एक तीसरी चीज़, यानि पुरान, हदीष और इसके बाद देखते हैं, वो सुन्न अगर जो उस तरह से दीन नहीं है, वतलब इसको हम बाद बिसकस करेंगे, और सारी सीरत. सीरत उस तरह से मस्तर दीन नहीं है, जैसे के हदीष है, सीरत बेसिकली अल्ला की रसूल सलुल की बाइज़ग्राफी है, लेकि बहराद इससे दीन में रह्माई ली जाए, आप्छा सलुल की जिंदगी भी हमारे लिए, उसके भी बजबूई तोर पे रह्माई है, लेकिन नत जिसके रहिये से उम्माई मुस्किपा की तारीख नकल होगा, अब मुकदमा इतने फ़ल्बूण जैसे उसूल इतारीख की एक अच्छी किताब है, तारीख की बहुत सभी किताब जाले कि उसूल इतारीख मंदब एक डिशुर्ट चीए है, इसमें तारीख की उसूलों को जैनि किन दुनियातों पर किन प्रिंसुबल के आप एक तारीखी वाकते को सभी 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 भी और जैनि एक तारीख नियूंत लेए तो पैसिकली उसूल Est हची को जोड़ख और ऊसूलर दियन की तुशुल उसूल कोर हैं, उसूलर इसूल सिर्ट कोर हैं, उसूलर कराद को यह लिए है कि आप रुसूल इख़िश जो है वुठा के तारीफ की अपर लागू करना शूरू करते हैं अगर आप ऐसा करें कि जैसे हमारे आमबात बोच करते हैं कि जैसे हदीश की जांच पर रखी जाती है अपनी रुसूलों की रुष्णी में वो तारीफ की वाकियात को फर्वना शूरू का देते हैं कि जिससे हमारे हाद में कुछ भी बाकी लिए क्योंकि तारीफ में रखो याविस सब कुछ नकल लो लिए तारीफ में बिन नकल ली हुई लेकि यह है कि मुसल्मानों की एक तारीफ है अलागी रसूल सब्सक्राइब की तारीफ है इसलिए उसमें इतना जएदा इत्यार नहीं की तो पारल यह अलएदा अलएदा वसूल है वगानियमजीद को नकल करने के रसूल अएदेश को नकल करने के रसूल सीरत को शीरत के बहुत अच्छी तार ही। वर्षाद मार कुमान मुनें celृ सीरत में को शीरत में ओर उसूल सीरत रिवास संहरें मुदब सीरत और अच्छारैस की पाईगराफिन एंगे एनी कि उसमें की रसूल-उटि की रोशनी में अगर कोई किराद पूरी उदर जाए तो आप कोई मतलब पुरानी मजीन के लिए लिए तो वो पूरी उदर जाए तो हम उसको मतलब पुरान मुझा लिए कि पस्मी जाए। इसकी तरह से उसलिए हदीस है। जहां तक फाहम की बात है दीन का फाहम। तो दीन के फाहम में जो है उन्यादी चीज उसूर तफसीर तफसीर के उसूर जो पुरानी मजीन को समझने में मदद देते हैं। दूसरा फिट के उसूर पुरान और अधिश दोनों के लिए यह उसूर बनाए गया है। पुरान को समझने के लिए यह अधिश को समझने के लिए और तीसरा जय है वो जोगत के उमूँ यह तो अभी हमने बात की थी पुरान को समझने के लिए और इसी करा मन्तिक और इससे बुदाने का दूरूम है। मृष्य मृष्यी यह और फिक है विसलों की दिए होदे है। वो तो उनमे आलिया में आ जाएगे, किता आपको सुनेगा, उनमे आलिया दुगा जाएगा यह फिक्ट है, फिक्ट फिक्ट यह फिक्ट दोनों के दियो हो देखिए बढ़ानों पर इस दोनों के दोनों कर दो एको जाएगील, उनमे दोनों आलिया है। बढ़ानों प coconपत के वह फिताग के पिक्ट दोनों आलिया 6,5 में जो हम ये बात कर रहे हैं कि इन दीन को समझने का भाइक जैसे हमारे हम आई जो माडर नेरेटिव है दीन को समझने का यह हम यह कह रहे हैं कि क्लासिकल नेरेटिव में यो क्लासिकर हमारे हम जो रभाई प trap दी की फिकर है। उस में अगर हम दीन को समझना चाहें कि दीन कैसेना हुआ और दीनकों कि हम इसक्षा समझ सकती है। और किन असूर्णकी desired दीन compass किर्णि में दीन नकल होता है। और मस्तनर पक्रार पड़ा है। तो अगर हम इसी दीन की बात करेंगे, एक modern narrative में, यानि जो modernistों का एक narrative है, एक bhyaniya है, तो को जब दीन का. आपको ये बात करेंगे कि दीन की जो रिवायत होती है यानि दीन जो नकल होता है वो कहेंगे कि दीन या तो पौली तवातों से नकल होता है या दीन अमली तवातों से नकल होता है पौली तवातों से यानि पौरानी मजीद नकल होता है और अम्ली तवात्र से सुन्त नगरूंगी है यह वो इसको इस तरह से लिए कि जो चीज हमें पौली तवात्र से मिले वो पुरारी मजीद है जो अम्ली तवात्र से मिले वो सुन्त है और जहां तक फहम की बात है तो फहम ने भी उन्होंने क्या किया कुरान मजीद को समझने के लिए मुबादिये कदब और कुरान के नाम से उसूल बियान किये और हदीश को समझने के लिए मुबादिये कदब और हदीश के नाम से लिए एक पिल्कुल जदीद narrative बियान कर दिया दीन को रिवायद करने के लिए बात से कि दीन किस जरीय से हमारे पास पहुंचे तो हम उसको मुस्तनाद और हैंटिंग मानेंगे उनों ने कहा कि पुरान हजीर अगर कोली को आखर से मिले तो हम उसको और हैंटिंग मानेंगे और सुन्दर अगर अमली के वाकर से मिले, यानि सुसाइटी में एक जम्म गफीर जो है, वो अमल कर रहा हो, बहुत बनी कदा दाद लोगों की उसकी उबर पिर आप उसको सुन्द मानेंगे, अजरवाई आप उसको सुन्द नहीं मानेंगे। फहमें भी उन्होंने जैसे मुबादियर अ दभषण को रुरान में दस वसूल भीयान करदी एक फुरान को समझने की रुसुल है। पुर्मेंसे कुछ ऐसे रसूल भी हैं जो हमें, मतलब यहां भी भी मिल जाते हैं, दिनके क्लासिकल नसफोर में कांसर्प में, जैसे उन्होंने नजम-पुरान को रसूल भ्यांते हैं, लेकिन उसमें थोड़े से इतलाफा आती है। तो मुबादियत दबुर-अ-धदीस के नाम से उन्होंने अपने नए रसूल रसूल भी आने हैं, वतलब यह नए रसूल तफसीर हैं पुरान को समझने के नए रसूल, यह आप कह लिए रसूल तो पुराने हैं लेकिन ग्राइटीस तब तब दीदा दी, यह उनको बाइनिं नए ठीटीस के नाम मतलब तनकी के अध़ी हैं वतलब में उनको बारिणिंग बना लिया। यह जैसे नज्ब यक्रान को समझने के लिए यह उसूल अचैकि जो हमारे हाँ सलफ के भी इस्किमाल लिए है उताई है। लेकिन यह है कि आप यह कहना कि नजम-i-Qur'an के है इसके जरी अगर आप पुरान-i-Majid की तफसीर करेंगे तो यह जैसे खुड खुड ने पुरान की तफसीर करती है लेकिन खुड आल्ला के लिए मतलब जिसे तफसीर कुरान की तफसीर करते हैं सलफ इसको नहीं मांदें यह कहते हैं कि यह तफसीर कुरान की एक सूरत है यानि नजम-i-Qur'an कुरान के कांटेक्स की जरीए से स्याको सबाग की जरीए से कुरान-i-Majid की तफसीर करना यह उसूल आपको क्लासिकल प्रवाइब में मिलेगा इसे नजम-i-Qur'an क्याते हैं और यह आपको जदीद narrative में मिलेगा फरक यहां में वाकिया हो गया कि क्लासिकल प्रवाइब नजम-i-Qur'an का वो यह कहते हैं कि फांटेस्ट की जरीए से जो तफसीर होती है वो मुफस्यर का फहम है तीक है इसमें बलती का इंफ्लान है फसर ने सियाको सबाब से पुरान मजीद के सियाको सबाब से एक बात समझी है वो उसकी understanding है वो उसका फहम है वो उसका इश्पिहाद है उसको बलती लग सकती है लेकिन बलती के बावजूद उसको सबाब मेलेगा लेकिन यहां पे जदीद narrative में वो यह कहते हैं नजम-ı-कुरान के ज़िए से तकसीर करना एसे है जैसे तकसीर औरॉण बम्प्रान आपने कुरान से कुरान की कसीर कर दी घुलप अब्राख के तफसीर है झी तप्रस विए जिसके कोई इससे अखिलाब कर सकते है यहां बलती यह एक गुमान की हंता है, आप अपनी बात करिए, यह बात जहा हो जन्मी है, तो यह इस तरह से फार्क होता है, जदीन नेरेटिव में, और हमारे यह जो खुलासी कल उगाम सकता है, उसके अंतर है, यहां पर आप देख रहे हैं कि दीन जो नकल हो रहा है, तो दीन के नकल हो लिए तवातुर को उनोंने बेसे शर्द माना है, तो अगर तवातुर मोजूद नहीं है तो उसको दीन नहीं कर दो, यह दीन है, यह दीन उतके नजदीर कुरान अजीद है, यह सुन्त है, तो तवातुर से मत्वूल हो गया, जो चीज़ अगर अगर वाहित में आगी तो तो इसको करते हैं, वो दीन नहीं है, वो अगर दीन को एक्स्प्रेंट कर रही है, तो हम उसको मान लेंगे, यह दीन से पुराज हो कि यह दीन है, पुरान को सुन्त है, तो अगर तो खबर वाहित में कोई चीज़ ऐसी है, तो पुरान मजीद की किसी आईत का बियान है, श तो फिर हम उस खबर वाहिद को मान लेंगे, अधर वाहिद हम उसको नहीं मानेंगे, यानि एक है दीन की रवाहिद और एक है दीन की शड़ा, तो दीन की शड़ा खबर वाहिद से जाइज है, दीन की रवाहिद खबर वाहिद से जाइज ही नहीं, मतलब दीन कभी वो कहते है तो खबर वाहिद से मुन्तकिल होता ही नहीं है दीन हमेशा तवात्र से मुन्तकिल होता है अगर वो खबर वाहिद से मुन्तकिल हो रहा है तो फिर वो दीन नहीं है दीन की शहर बन जाए इन दोनों में से किसी लिए तो फिर कामले कुबूल अबर नहीं दूसरा फहन में हमने बात कर दी है कि उनोंने अपने उसूल ए तफिर मुबादियत और पुरान के नाम से घ्यान कि ए पर अपने उसूल एखिस के अख़बार आहार को और आधिस की अथेंटिक और नान अथेंटिक मकबूल और मर्बूद होने के तिया उसूल है लों उनोंने पुबादियत और पुरे हभी के एक नाम से मुरतब कर दिये और कंपाईल कर दिये तो यह एक जदीन नेरेटिव था तो जिससे काम देया, बक्त का इस विराही मतलब कहा जाता है कि उनों ने ये काम किया, मुगाना इसलाई साथ भी अब इसकी गुरियाद ही दिया, फराही साथ के आप सिर्फ कांचेप्ट था, इस करदा सी चीजिए मुफ़त नहीं थी, लेकिन इसलाई साथ भी विराद पे मेरेटिव इसमें आज हम जो डिसकस करने जा रहे हैं अब वो दीन की रवाइप है क्यूकर दीन में दो चीजें एहम हैं एक यह कि दीन का हम तक पहुंचना यानि दीन हम तक किस जरीय से पहुंचे गा तो हम उसको मानेगे दीन मानेगे और फिर जब हम उसको दीन मान लिया तो उसके बाद दूसरी चीज़ आती है कि हम उसको कैसे संदेंगे अंडर्स्टेंडिंग और फाहम दूसरे नमबर पर तो बेसिकली दीन की रवायत की जो रसूल है हमने कहा कि दीन दो चीज़ों का नाम है पुरान मजीद और सुन्द। पुरान भी हमारे पास हमुदित है, सुन्द भी हमारे पास हमुदित है, लेकि कैसे नकल हुआ पुरान मजीद दीन वसूलों से नकल हुआ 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 ह उसमें दीन के मुंतकिल होने की जो पास है वो बहुत महदूर, limited है लेकिन रसु keyword हदीस के अंदर के है देल के मुन्तखल होने की पास वो निखर कर सामने आ ले। तो हम पिसिकल ही रसुत हदीस के उशी में देखेंगे के देल के डिन कैसे मुन्तखल होता है, जिन हम तक कैसे नकल होगा है अगर हम इसको उसुलिय हदीथ भी हम कहते हैं या हम इसको मुफ्तलब उसुलिय हदीथ भी कहते हैं बेसिकली दीन को है वो एक खबर का ना है और वो खबर जो है वो पुरानी मजीद की है या वो खबर हम ने त्रफ stolen बात की दिरी है कि एक तीन किसंट का रहें बढ़ी करें, वो इल्म जो हवासे हमसा से हासिल हुआ है, जैसे हम साइस का इल्म कहते हैं, Material Sciences, Physical Sciences का इल्म, और तीसरा वो इल्म जो विज्दान के जरीए से हासिल हुआ है, जैसे हमने, जैसे आप आप साइसिस कहलाती है, यह पैरा साइबागी रहाई या इसके और भी बहुत साइसिस जया हुआ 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 है, विज्दान के जरीए, जरकर मेरी छटी इसने से एक सेंस ने मुझी यह बता दिया, थोड़ा सा प्योरिफाई हो जाता है , जैसे हमारी दीन पहस्तों जिए तो रहा है है, जोके इसकी तेका विज्ज्दान के थांसिते हैं, विज्दान के कुछ निदे हैं, जो फोलिए हो जाते हैं लेखिर आप इन्तुपाँणदे हैं, पैज्यूरे झाला की आफिरा सियं और वही का एंग तो वही का एंग जया है तो बेसिकली एक खबर की दरीये से आगर मुंतकिल होता है खबर की दरीये से नखब होता है खबर बहुत अहम है पुराने का जीम भी हमें खबर की दरीये से बिला और उसी तरह से हदीश की हमें खबर की दरीये से बिली है रिफिची रिखिन साउची रिफिशन ही है कि खाबर usko कहते हैं जिस सचग जूट का इमकान आजी़ तो एक यह खाबर है कर और भी तो ने सचपने हैं या वह खबर सक्या होगी या वह खाबर जूटी ही तो जब उस मिल से एक पहली हुता ये न हो जाए उस खबर का तो हम कहते हैं कि ये खबर यह हो बटजाई हो गी लिए ये ये खढता का मतलब है काटना खबर इपगाई, यैनि इसको यकीनी खबर भी कहते है ये ऐसी खबर जिससे मुझे यकीन का इन हासिल WhatsApp मुझे यकीन हासल होता है, कन्विक्शन हासल होता है, तो अगर एक पहलू मुतायन हो जाए, चाहे उस सच का पहलू हो, मतलब यह मारू हो जाए कि यह सची ख़बर है, ठीक है? जूट का पहलू हो खतम हो जाए, तो हम कहेंगी यह खबर कत्यी है, अगर इसके उल्ट भी हो ज हो जाए है, यह बढ़ जाए हिसमे इसमें सच बिल्कुल नहीं है, यह है जॿूटी, तो इसका जूट होना मतःयन हो गया इसको भी हम हम कहेंगे, खबर कत्याओ, इन और एक पहलू हो जाए, हद़र, खतम हो जाए, तो हम कहेंगे चैघ Cannon हो गी है, खबर क Sakapp कॉने होग भी और दो पहलूँ में एक पहलू है वो राजे हो और दूसरा मलचुुॉ लूआँ एक पहलू यह पहलू जो सच कहा है यह राजे हो जाए और यह मलचुॉ राजे एक प्रेफर्द तो हम ये कहेंगे कि ये खबर जन्नी है यानि जन्न आलिग ये कहता है आलिग गुमान ये कहता है कि ये खबर सची है अगर एक पहलू राजी हो जाए सच का पहलू राजी हो जाए यहां पे पिलूई पाफ अगर सच का पैनूर आते हो जाए इसमें, तो हम कहेंगे कि ये खबर जन्नी है, या अगर जूट का पैनूर आते हो जाए तो फिर भी हम कहेंगे कि ये खबर जन्नी है, तो जोट का पैनूर आते हो जाए तो फिर भी हम कहेंगे कि ये खबर जन्नी है, तो जोट का पैनूर आ यह सच है, यह जूड़ है, यह दो एंड्स है, यह हम इसको यू समझ सकते हैं कि इसको अगर हम यू ले जाएं कि खबर के अगर हम सो दरजाद करने की कोई खबर अगर हमें मिलती है तो उसके हम कहते हैं कि सो दरजाद है यह इमकान के सो दरजाद है यह खबर में उसको खबर के सचा यह जूठे होने के सो दरजाद है यह उसको सो इमकान के सची है यह जूठी है अगर सो फीसत मुटायन हो जाए उसका सचा या जुपा होना अगर सो फीसत मुटायनो जाए इसको हम वह कहते है登録 comma यह इसको कहते है यतीनी ख़़बर यह हम इसको इल्म-यतीन की कह दिते हैं कि सेल में यतीन हासिल होता है अगर मौमलग है वो बेन बेन को 50% पर हो यहीं 50% इमकान है, possibility है कि वो सच है, 50% लगरा है कि वो जूट है तो इसको हम कहते हैं कि यह शक है अगर उसके सच्चा या जूटे होने का जो पहलो है वो 50% से कम हो, मतलब हमें लगता है 50% से कम इमकान है कि वो सच्ची ख़बर है तो इन हम उसको कहते हैं कि यह बेहन है जब हम यह कहते हैं कि वो 50% से ज्यादा इमकान है कि वो खबर सच्ची है तो हम उसको कहते हैं कि यह जन्न गालिब है अब जन्न गालिब की तारीफ मतलब वाज़ होने है कि किसी खबर का जन्नी होना जन्नी होने का मतलब यह है कि गालिब इमकान है 50% से ज्यादा इमकान है कि वो खबर सची है किसी खबर की यतीनी यकती होने का मतलब यह कि 100% यह बात तै है, यह वो हवाद सची है, किसी हवाद के वहम होने का मतलगी है, यह आद किया रहे नहीं, वहम होके है, वहम का मतलगी है कि वो जीज़ अभी 50% पर मिन ही कुछी अपनी सच्छी है, अपनी सटाइंग जीज़े पर दाखसे. पर विए बार्वी यह नहीं आपको प्रण जो प्रण चाहिए। यहाद लूग कह रहे देदिये, तो जी फाल आदिये, प्रसिश कहते हैं. प्रेному対2रप में 1 पकré कि में ए 헤 olması धर उन आल up, एका में एकत इस वो गखाईब एकार यह बार पर लोगी थे ना? इसमें खबर गया है अगर हम उसमें 100 की करीब पासिबिलिटी जो है वो अगर एक खबर के अंदर सो फीसद जो बात तैय हो जाए कि वो खबर इसी तरह से है सची है या जूटी है तो हम प्यातने की निकाती है यफीनी है और इससे दिली यकीन हासिब उता है अगर एक आफर में जोट ये सच होने का इमकान है वो 50% पे हो तो 50 % से ज्यादा जम अगखर हो, इमकान हम कहते हैं कि यह सन्य गालिप है 50 % से ज्यादा इमकान आए कि बहबत जो given ability 90% 95% हो शकती है और वहम वहम कहते हैं कि अगर इमकान सब्सक्राइ़ दूल्डा 50 % से कम हो तो हम चलते है खबर हम खबर यहां पर हदीथ के माने में भी ले रहे हैं लेकर दिबासे या अगर आप इसको आम रखें तो फिर भी ही है अब खबर को तक्सीम करें पर बेस्टिकली हम यह डिसकस कर रहे हैं कि यह दीन हम पर कैसे मुझत बिल्गा तो सबसे पहरे जाए है वो सरफ के इन वाद से खबर क्या पिसमे है जिसका मतलब सनद तो हम समझते हैं ने चेन आफ नेरेशन एक मतल को एक टेक्स को जिम्रादी हमें बियान दिया जिस चेन ने अल्लाग के रसुछ से सालम से सावी ने सुना सावी से लावी ने उनसे तबाद अबी ने पिर आगे खुलमाने मार्ग देसें ने सुना पिरोन अपनी किताबें में नकल करती है अब किस तरह से यह चेन बनी है डियरेटर्स की हम इसको बियान करने वाली थी उसको हम सनद करते हैं सनद के इतिवास खबर की इसमी पिर है काईल के इतिवास तो इस फ़ब का काईल को होने है तो हम इसको साथ दे लेते हैं ताकि जो चीज़े हम साथ में हाई दालने को और दूसरा हमारा जो नक्षा है वो अमरो सकते तो पाईल के इतिवास है यानि कि खबर मुख्बर को खबर देने वाला है वो कौन है यानि जिसकी खबर के हो नकल हो रही है इसकी बात हम कर रहे हैं छीश कไรबार से कबर की 34 में हैं हम कहते है हादीश कसी जो उन्मुने इस रागल को अधिस का व्यजा को सुभानोब दाना है हम एग कहते है हदीश मर्फूछ जरुनि अगर उस रागल कि लिए और कि रसूलसियर शल्म地方 है हम इसको कहheen एह हदीश मर्फूछARD हदीसमोष हदीस में तकाय है जिसके नकाय है वो शाभी है और मौकूष तकाय है धीसमोष की नेदिकार नश्वे कोğथ निसकों अधीस की लॉक्षन की तरफ हो शाभी की तरफ हो इसको पहते हैं हदीस मौपूफ, यहीं सहाबी का पोल, फेव या पक्रीफ यह चीजें मेरे रहो. हदीस मौपूफ में आजाती है, अब इसको हदीस क्यों कहते है? यह बाहल एक डिबेट है, इसको हदीस कहना चाहिए यह हम बात में इसकेस करते हैं. इसले है है कि तावी जयना, जम्म्म के बात इसके हैं किया लिए इसके सागीर हैं ये मिखते धि उन्हें के जो शागेहित Georgia कि इन वार रुक्त कि लाते लिए। दो आझियर प्वाताबी के पोल-थोन उसकुंट कहते हैं मक्तूर हदीस इसको भी अकुलार करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो आम दोर पे शहावा की लिए बहुँ अस्र का लख़ भी इस्क्मालिए लाता हैं जिसकी जम्म आसार है। आसारि सहाभा, सहाभा की जो अफ़ाल кажफै का इassa का लभए इस्तिमाल कीए जाता है ये तावीर और तबह तावीर है इसके लिए बार उक्ता मैंतलग आता है लेकिं जह दो चैता है, बिन आतलगका लभी जै कि इस्तिमाल करना चाहें बिसके नहीं अहदीस का रफ़ अल्ला के रसूल से लिए इस्तिमार के लिए अब हमें यहां पर यह बात भी समझे लेनी चाहिए कि हदीस किसे लगते है अभी तो हम ख़वर की बात कर रहे हैं कि ख़वर में हम डिसकस हदीस को कर रहे हैं वैसे तो पुरान की भी ख़वर हो सकती है लिए इसको अगर आप यह बोड़ तरह से समझें विए बोट समय चीजएं अब ही आपको समय और यहाएंगी लिए जब आपको शुआण डाला जाहेगा तो एब आपको समय जाएंगी अधिया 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 अधिय प्रस्वी। हमने कहाता है को जीन दोछों का नाम है कुरानि मजीत को पिदेख और नकल किया जाता है इसको कहते Aww . सुनद को नकल किया जाता है इसको कहते हैं खरीश। ये फर्क है कुरान और इराग में सुनत और ठीज है कुरान गया है कुरान मावईन अदुफ़त है आपसे पूचे कि कुरान गया है मावईन अदुफ़त है तो वित्वों के दम्या मुसभ हमारे पास है इस मुसभ को जब बयान किया जाता है नकल किया जाता है आगे एक साथी दूसे साथी तो भी आपस्तों के नहीं किया सुन्त क्या है? सुन्त अल्दा के रसुन सालम का पोल आप सालम की स्टेप्मेंट्स आप सालम की एक्षिंज और बहुत जीतम कहते हैं तक्रीब तक्रीब यानि silent assertion आप सालम की खामोश ताहिए आप सालम के सामने की का हुआ और आप उसके खामोश रहें तो याब वो भी एक source बन्गया हमारे लिए आपने की बात पर ही कुई हुकम दिया और आपकी कुई अमल किया श्कम नहीं दिया था लेकिन आपने कुछ किया वोगी अमान की शरिया है और आपके सामने सहाफा ने कुछ किया और आप उसके फामुष रहे, पत्रीब यही अमान की शरिया है तो सुन्नत जब नकल होती है तो उसको हम गयता है यह हदिस तो आम दोर पे जब कहा जाता है कि हदीस की तारीख करें तो रतिशा करते हैं कि कैते हैं, Аллаh के रसुल स्राअ का भोल फैल और नख्रीड ये रदीस है 50 छीजिये सुनद तर बिसके करी सुनद को जब हम नगल करते हैं जो इसको हम अधिश करते हैं सुनद को नगल को ऑन करता है? सहाभी आप आसान अलफार में रहें तो बोले सहावी उसको हईश करे. यानि जब सहावी कहाःगार कि आन्ला के रुक्तित कि रसुल्च सालम ने ये कहा, उसम हम कहेंगे हईश के मतलब बार होता है, तो गया मतलब सुन्नक को आगे मुंतकिल करना है ना, तो सुन्न जब आगी मुंतकिल होती है एक नसल से और दूसकी नसल तो वो मीडियम के मुंतकिल होती है वो मु envoy विंक क्या क्या कराता हैं? रभालीख से वह जो जो शरिया है हम आप उसूर फिंब पढ़ेंगे तो शूर में मसादय शरियत की भास आती है मिसादिल शरीयत, सोर्स दाथ इसलाम एक उसमें क्या है, हम कहते हैं किताब और सुन्दत, नहीं क्यों आपको हदीस का रफज भी किलेगा, हदीस बेसिकली सोर्स नहीं है, यह हदीस, इससे बड़े कहरे नुक्ते निकलते हैं, यह हम रिच्छा लगात पर डिज्टस करेंगे और रंके कहिसीज गुठीन, कितनी लक्त प्हानियां बेसिकली ऐसे बारी क्रुक्तों को ना संञें की यही कई ओगा, तो सुन्दत बेसिकली यह शरियत है, ऑल्ला की कटाब ये शरियत है, सुन्दत यह शरियत, ये शरियत पे विसिकली सोर्स है, अब इसमें Bros है? है यह दो सोर्स है यह एवी सोर्स है? इसको हम इसके हम डिसकस करेंगे उसे करें. किताब वो सुनत एक सोर्स है यह दो सुर्स है. इस बहुत दिल्चेस्प ले निक इल्चेस्टिं बिए है. तो सुनध जब नगल होती है एक economiesydusnit has aí successful । जब सहावी इसको सुन्त को बियान करता है, तो सहावी का जो बियान है, उसको हम कहते हैं, यह करें. मतलब ‌सुनत कैसे सुनत बनती है तो सफाबी बताएगा कि- अल्लाए कि- रसुन का पोल है तो हम इसको सुनत मानेगा सफाबी नहीं बताएगा तो पो सुनत भी बनेगा यह हदीस ने और सुनत में वालिकसा फर्द है कि सुनत की narration यह जिस किलाती है कुरान की निरेशन करां के यह इसलिए हदीश की तारिफ की जाती है माँ उजीफ आइडनने इससे, तो आप सलम की तरफ दरफ निस्ट बच्क की बिए. जिस्ट पॉन करता है, सहाथ मिलगता है. तो यह बात तो प्रियर हो गई, काईल के इतिवार से हमने डिस्कस करनी है? जिस्ट पॉन करते हैं, माल लुपीला रसुलिटा सब्सक्राइब, लुपीला, तो भी दीश की तरफ सही तरफ निस्ट बच्राइब. उजीवा, मतलब जो आपकी तरफ निस्बत आ गिए, यह जो निस्बत की लफद आ गए है, सुन्त पे यह बाद नहीं है, निस्बत निस्बत गिए. जो आफस्यस्स से नकल की इगे, सुन्न पी ये बात ने, सुन्न में कहा आफस्यस्स का कौल फेल और टक्रीम. मुझे कैसे मालूप होगा। ये आफस्यस्ससलैम्र का कौल फेल और तक्रीम है, हदीस समालूप, हम ये कह सकते हैं, कि बहुत ये फा político, इबन ब Sag刚 मापस किया है?cano D Como क्या है? इक मुझे ना मिलेगा। ाभण सुर्म को फिरन तक्रीम दीन उसमें है? आभसमें ने जो इबशल है? सुन्न आ पर हैं। इज्त मुझे मुझे किलेगा सुन्न zones में, सुन्न ना मिलेगा? तो गोया के हदीस क्या है जर्फ है इसके लिए सुन्त के लिए बर्दन कैसा यानि सुन्त क्या हो बेसी करी इसी तरह से जो उनोंने जो इसको बिल्कुर डिफेंट कर दिया है कि सुन्त हो रहा है और हदीस हो रहा हाला कि यह जैसे मकान और मकीम का तालुग है और जर्फ और मजणूफ का तालुक है यहीप यह सुन्दतर और हने道 को लख़ग है इसी तरह से, और आप गहाईए हैं disciples deny given यह उन्मेस सुन्नत है, इसला क्यारत से रहेंcuz दीन एक फूर्ण ऋन्मेस के लिए यह काई मिलेगा बुर्ण म्जीद? पुर्ण नजीव करेंगे इंशाला से, आप कहेंगे कि पुर्ण नजीव मस्यव में मिल जाएगा, लेकिन इसको बड़ी दिवेट से, अब एक बात भी आपको व्यान का देता हूं, मस्यव में पड़ा हुआ है, हमारे हां कोई भी दुनिया में कोई भी हुकमत ऐसी नहीं है मुस्यम हमार कि जो पुरान नजीव, पब्लिश कर्मी की इजाज़त देती ही हो, उस वगया दाएफ्टर के उसकी उपर दो आरी हजरात की तस्दीव नहीं हो, स्ट्रिफिकेशन होती है, हर पुरान कोई भी मुस्यव मुस्यव उना के लेगे, वो मुस्यव पब्लिश ही ह नहीं हो सकता जिसके आफर में जो आरी हजरात की तस्दीव ना हो, कि हमने इसको हरव बालब पढ़ लिया है, विया कि लिख्यों ये को तस्दीव चाहिए गिफ्स से, गिफ्स असल है, किरात असल है, जो सीना को सीना चलती आ रही है, तो वो लिखा हुआ, उसके मताबिक होगा तो सर्टिफाइड है, वरना भुगाएं कि यह आप इसको ठीक करते हैं, बेसे करी किरात, किरात मतलब जो जुबानी नगाप हो रहा है, वो इसकी बगायता सनदे है, हमने जब अपने कारी साब से पढ़ा तो आपने अल्लाह के रसूल से सलम कर पूरी सनदे हैं, इस काईद के बाद यह है, वो इसी जो एंप पास है, वो है, ताद दो जे तो रुख के पास है, ताद दो जे तो रुख, यानि एक से ज्यादा उसकी तो रुख होगा, और ये का से इसको समझने आगे, आपने पहले पढ़ी क्यों कुछ हमने कुछी लगा डिसकस की, ताद दी तोनों के एक दिवार से, ताद दुन अदद से हैं, उसके तोनों के एक से ज्यादा है, तो तवातिर और अखबार अहाद, अबर वाहिद भी कह देते हैं, अखबार अहाद भी कह देते हैं, अबर मुझे ओपाहिए रिए तो यह वो तक्सीम है, जो चली आ रही है मतबाति को में तक्सीम किया गिए अलफ़ी में और मांधी में तो मतबाति को अदिश चभी प्सदीश को कहते हैं मतबाति इसमें दो बाति है दो खरता से तारीफ ही जिए पिर फिरम वहुत कैने दिखनी तो इसमात ससंखता हिए कि इसमें बनारी कोफ़ी ना कल गय लोगों इस हुए। अजी तादात हivable उन्हें को नेछ ही तादात गया है। जोगों ने तादात ने प्ताहिया है। जीविए फिल्शनी हको जने सिफिया लियं हम आरे ही। मुफलिफ अक्वाल है, 17, 30, 40, 70, 31, मुफलिफ अक्वाल है कि कितने लोग उसको नकल करें, कितने गादी उस हभीस को नकल करने वाले तो वो मतवादित कहलाईगी, तो जिन्होंने कादाल प्यान की, उन्होंने कादाल में अफ्तिलाफ किया जिन्होंने कादाल है, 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 जिन्होंने काद तो बजब 313 ते इस तरह से मतलब तो यह मतलब बिल पुल मुझे रिलेट करने वादी नहीं नहीं तो यह कौल तो बिल पुल ही मतलब आप कहलें कि जहाई साथी कौल है कि सबातर में कोई तादाद मुतायद ही लिए व्यátर तर लोग इसी तरह कहा हैं कि मुतादिर हो सिर्दीश को पहते हैं जिसको बहुत बड़ी उदाद रिवायत करें बड़ी तादाद क्या है ये घे मतयादी बस इतनी बात कर देंगे, इतनी बड़ी तादाद के उस तादाद के बारे में जो है, आपको यह हो कि यह बड़ी तादाद जूच नहीं को हो सकते। तो जिम्मे गफीर से जैवो, इसको लिड़ा हो, ताभिय किया गया। अब रिवाहिद के बारे हमने डिस्कस किया था या रिवाहिद को जो एक तारीज करती है मशबूल जिसको तीन घालीज की या होणि जाए को मतलब जाती है । दो से जाद यह एक तीन से शुरू करती ह। अजीज वो रदीज की लूरापी रवाई कर दो जो ही रवाई करने थम्हारी है, क्या दोरापी करना है। यहां में भी मश्यूर में तो पिसम्हे हैं तो अगर हम आदर रह Sода यह है, एक को कहता हैं इस्तिछाही है, ये को कहते हैं एक मशूरू गहर इस्तिलाह में मशूरू उसको कहते हैं कि इसको दो से जयादर आओ अभी अबाइद कर रहे हैं, तेन, चार पांच, लेकर मुधादि ना हो। फिर मतवातिकी अखीद ही किसी को नियुकरत का। तो मतवातिकितना के बनती है यह निद्धनाओं से बनती है। तो गारेस्तिलाहिक है कि उस मिशूर को कहते है, जो मशूर हो जाए यदिफ सुसायटी के होनि एक जहना है। अब यह अधीस नहीं है, यह बेसिकली अधन मुजबिदा कि सानी राम लाराय का पॉया है, लेकिन यह है कि मारूफ होके है, इसको बुल सहना नहीं है, तो गयर इस्तिलाही बुएर वाय जो मश्बूर हो जाए, चाहे उसकी सना तो अथंटिक भी हो सकती है नाथंटिक भी हो को सही तरह कि हो, भी हम यहां पर डिसकस करेंगे लिए कि कौन सी रॉइट सही है और को CAREए कि जाए तो हम उन्ने इसनी तबबी बास की lift सब ctu बारे में, तो तवातिर की जो इस्तिलाह है, बेसिकली हमारे जो सलफ हैं वो उससे दावागिक हैं फ्तीर बुदादी रहं रह अध्तानने मुपद्मा के अंदर इनिटी किताब औरWow. रसुले अधिस के बौत फारूर किताब है मुपद्मा के नाम से। मुपद्मा के नाम से। और घान कीजियरों अधिसृमियरू कि उन्यान की बाती महुद्रिय देमी स्किभा नहीं यह यह बेसिकली युनानियों की इस्कला है, जो युनानी मंदिर के रस्ते पहले रसूल फित में आई, फिर रसूल फित से जाओ, वसूल हभीस में उफदी बुर्दादी रहुला अलाय की ताखिली है, हम इस इस्कला को नहीं मादे है। और मुझृ लीकाँ की जित डीन जाओ, तक्सीम होता है। तक्सीम कैसे होता है, फो है अछित्त Prosyt से तुछ में बात रहा जाओ। दूसरी बात जो मतवातिर का जिन लोगों ने जिया हो जिन लोगों ने इसको नहीं माहा तो वो यह कहते हैं तो मतवातिर लफ्सु बिसिकली है एक अचाहना है मं कज़ब आ हरें लफ्दमु attending लफ्दमुतवाइए एकाहने, बाकिन जह्तनी हजिसे हैं वो माननम्तबाइब है नहीं कम्तबाइब रोगे ले हैं असल मतबातिर पनी है यह नहीं है भया भालता है अमान गतबाति उसको छैते हैं जैसे , एक मस्वा है रफव यहॅइन फिर धूआ ये Suchens ऑग्सिए आप दूआ में हाथ अफा सकते हैं दूआ हाथ अटाकर मांग सकते है एक मस्वाइन। फिर धूआ का दिए तरीपन सो थादीछं में आरहे हैं लेकिन ये सो अधीसे मुफ़िफ हैं, बिल्कुल, कांटक्स दिफरेंट है, मतन डिफरेंट है, बार डिफरेंट है, परस्पेक्टिव डिफरेंट है, राभी डिफरेंट है, एक मतलब जैसे एक अधीस में है कि आप से सलब ने इडेन की नमाज पढ़ाई और आपने हाल एक तीसी की दौाइट में लाईगी है, एक साहब ने आप से कहा कि आप देरे की दौा करें, आप से सलब में हाद उठागी, अम मतलब उस भीसिकलिस सब्जिक्ट रफर यदेन ते दौा नहीं है, बात अकार उसमें चलते चलते दिकर आगया रफर यदेन ते दौा, इसको तो कहते हैं कि यह एक अधित्स रफर इस्जार के आप एंद्रेन की नमाज की आप एंगě एक मनला कि किसीा की हाजत की व्यद्त के दौा करने की बारे में इस सरह से इसको कहते हैं कद्र इमिश्टार कि अग कि सिर्फ ये चीज उस पूरी हदीस में सिर्फ ये चीज अब उस एब इस में उस पतका हैं सो और जितने एंग जो एक हदीस ब्रॉद में ने हैं कि नहीं यह सिर्फ मस्तुटनियां बदॉस तरह भी जशकुरा है बड़नियों के तो यह पर नहीं है कि यहारत को तो हो जैंगे इसे तवासे तो हो जाएंगे। लेकि उन सो अगार्ष हो जो जाएंगे है。 क्लियर हो लिगा अब सो हदीसों में ये लफ्स कद्रे मुश्टर आते हैं वरना हर हदीस का मतन इसके इलावा भी तो कुछ है आगे बीचे तो हदीस तो basically पूरा मतन है जो एक सनद के साथ नकल हुआ तो अगर्चे बाद लोग ये कहते हैं कि अगर्चे बीचे पेड़ा है कि सनद के बाद आगे जो मतन शुरू होता है तो ये पूरा मतन हदीस केलाता है ये उसका एक जुझ भी हदीस केला सकता है उसमें बहुतर आए तो नहीं मालूम होती है उसका जुझ है उसको हम अल-हदीस करेंगे कि हदीस लेती है की हम इसको आगी जाज्य के जिस्दसर हुए बेसे करे दो seront करेंगे को मतन हो हदीस है जो एक सनद के साथ लोगा तो हम यह कहेंगे कि Ь tulण मतबात है इसल्मीमान इसको उसको उसको इसको मतबातिरने पेलिए उनके हर हदीष का टेक्स दूसरी हदीष से मुख लिए लेकिन हमने ये बात कही थी पिश्री जफादी कि अगर मुख्य की इस्तिला का अगर महाद इंफॉर्मेशन का इजाफा है तो फिर इसके इस्किमाल करने में कोई हरज नहीं है नहीं ला मशाकर नहीं लाप मुख्य से काम नहीं में चांड़ को लेकिन अगर आप यह कहें कि मुटवातर से यकीन हासिर होता है ये में यकीनी दीन Certainly, certainly, दीन के यकीनी ये, उत्वादे से दीन के यकीनी ये महसर होता है, और खबर से दीन का जन्दीर, इसके हमने कहा था कि हमने इतराज है, वह सरे उल्मा को, ये गोया कि आपने दीन को फिर तक्सीम कर दिया, गोया कि आपने ये बात क्या दिया है, ये दीन के यकीनी इलब तो बस फूव एक ही रुवाहित में है, बाकी सारी आधीश जो थिए ख़ब्रेश तो तुरा आधीश के जखीरा हुगा ना, क्योंकि ख़बर मुतवादिर तो एक ही है, तो बाकी सारी आधीश के जखीरा है, वह वैसिकली जन्दी एक महने लेगा, उससे हमें कोई यकीन हासिल नहीं हो, यह बात दूस दूस दूए है, खबर वाहित ताकीन के बात यकीन का फ़र्जा देती है, यह बात में बाहर दिसक्सक्राइए उसके, ताकीक से पहले उसमें जन्म होता है, ताकीन के बात उसमें, खबर वाहित लिए तो यकीन हासिल हो, खब्रिवाहिक बसिकली अहादीज इस ही है, खब्रिवाहिक के हैको, क्उẫख़ मतबाखें तो एक रवाए था खब्रिवाहिक के हाथ ताफ़ और ताफ़ ता इस हमिता हैं ताफ़ोहिक के बार रख़ीख के बार ताफ़ो Wakati इसमें से एक इशू आता है कि एक खर справ सही का अदिश है, काफी ऐसे बात एक महत्रिस किया है, कि नहीं यह दूनी है. अब इसके बारे में क्या होता है? हम उसको डिसक्रस करतے हैं ओझा है कि बरका इप लिक्वार को में नहीं के चाहिए की कुरान केसा अच्छी की लिवारी वी कहते है ने कि आप कहते है कि अब गुर्द के लिए सही जिस्छा इन ओर जे हमीजाने कैद्री है वल्हा कर सही ज। भाइन सही है बुर्द क्षेश है आपर ज। बुर्शतन हैं। हम एक ताभर जेने करेक्स आके इस तफ़ा एक किमने पॉरान में ने भी पाया अपाई लिए उसी आधिमत है तो सनद के दिवाद से, खाय के दिवाद से, रातुदे गरोग के दिवाद से यहीं जिसे हम कहते हैं गावियों की तादाद के दिवाद से एक खाया पो, नगल करने वाले खाली थोड़े हैं कि ज्यादा हैं ज्यादा हैं तो कहते हो पुछवात हैं थोड़े हो तो कहते हैं, अभाली मचाल हैं अब असल चीज है वह है पुछुन और अक्यूम है कि अप्रवा रात्वी के बास से तो basically इसकी दो किसमे हैं, मख्बूल हदीछ और मख्बूल की आगे दो किसमे हैं, यह जो मख्बूल समुनाद को हदीछ जो accepted है, जो authentic है, जो source of Islamic shariah, जिससे हम दीन लेख, इसमें अमल की टिपास है, और दूसरा बुज़त की टिपास है, अमल की टिपास से एक अधिस है किसी करते हैं, माबूल भी लिए जिसके अमल किया जाएगा, और एक अधिस है किसी करते हैं, जाय माबूल भी लिए, वो हदीस जो है तो मख्बूल, accepted, authentic है, लेकर आप उसमें अमल नहीं करें, कौन सी अधिस है, कौन सी अधिस है, मनसूद, सही रवाज नहीं है, भुखारी की रवाज नहीं है, सही मुस्लिम की है, लेकि मनसूद हो चुकी है, तो हम कहींगी कि ये रहर मामुद नहीं है, सही अधिस जुरूरी नहीं कि हाथ, सही अधिस उस पर अमल भी किया जाए, लिगरो की पार, तो वो सरी सही रवायात, वो मनसूद की कबीर से हैं, वो इस हकत कादी अमल नहीं है, वो आधिस जिन पर अमल किया जाएगा वो बिसंपर है, मुखकम, और मुखतरफ अलिखिस, मुखकम हदीस वो है, कि जिस से कुछ दुस्री हदीस ना तकरा लेए, इसके मौर इस, कोई क्रंट अडिशन वजूद ना हो, वो इसको कहते हैं पर अधिस, harness और मुक्तलब अच्छिएस को कियोते हैं कि एक हडीस दूसी हडीसे कक्रा वे एक हडीस कुछ कह ते या दूसी हडीस कुछ कह ते इस विए उसको कहते हैं कि अच्तिलाफ हो गlorगै अब आप इसमें से के based अमख़ करें तो उसमे तेन सुफ़ जाए पहली सुलत को कहते हैं तद्दीग, यह लगवाद आपने बड़ा होगा शायर, तद्दीग कहते हैं आप दोनों अधिसों को जमा करें, उनका कोई ऐसा माना बियान करें, जैसे पुरांटी को आयात हैं, आगर आपसमे टग्रा ली तो उनका ऐसा माना बियान करते हैं, जो ज आप इनका फहें होता हैं, आप बात नहीं समझ पाता हुता है, इसलिए जैबू, अगर कि रस्वाद से सलम का कलाम को फसी है, यह भी यह भी हो सकता है बात का, देगें, यह बात एक अच्छा नक्ता है, इसको जहें में रखें, कि पुराने मजीद में को है, लख्स नकल कि अच्छा नकल है, वो सुनत में माना करेंगें, कि पुराने मजीद में अलफाज को माफुस किया गया, सुनत में माने को माफुस किया, सुनत में ऐसा नहीं है कि लफ्स को माफुस किनी की कोशिश की गई है, यह बात है, बहुत सब अलफाज जैसे अधिया मासूरा वगा अग्रा जो दुख आएं इस पुश्यां कि उन्हें लफस को माफूफ करने को इस पूर नहीं लेकिन यह है कि बेसिकली सुन्नत में जो अद्फाल होते हैं, किसके होते हैं? साभी साभी के अद्फाल होते हैं देखे न, आपसथा सालम के एक फेल है साभी के अद्फाल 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 के अद्फ तो इसके अंदर ये इंक्वान है कि अलफाल अल्ला के रसुन से सनफते हों को सहावी चीए तक भी इक करदा करें कि सहावी के अलफाल आपकाती हो सकता है कि अफिलाफ उल्य शावा में एक बात को बियान करने है तो इसमें तख्ञीप लेकर आए। करी जाया कि राजे', एक ख़री को राजे करा दूसरे को मर्चूlya के तरजीर की जो रूज़ाद हैं। तो आप एको प्र्फर करेंगे के गवह सरी जो हरी के शारी पचास के करीमें। तो एक अधिसों ने बने बाज़ा किया है, एक बुखारी और मुस्लिम दिया, ये एक बज़े दर्जी है, इस वज़े से आप तर्जीह दे सकते हैं, अगर ये दो अधिसों में खिलाफ हो गया है, एक बुखारी मुस्लिम दिया, एक बुखारी मुस्लिम दिया, एक बज़े यह प्राइग हम से यहाएं कि अधिस को तरजित को जाए तरजित है। पहले कोशिश करें जमा करने। अगर जमा नहों सके, कोई ऐसा माना नहां समझ में आपको जिससे और दोनों अधिस से जमा हो जाएं। फिर एक को कहें कि यह राज्य है दूसरी बर्जुए। तीसरी सुरत होती है नासभ मंसुद। फिर आप इसके पहां में गरेंगे। तो अधिस गया यह पती वोडिश में दूसरी को क्या के है। को यह दो तर्टीग लिघिए है नए यह तर्टीग यह तर्टीग पैसी तरह से है। यह नहीं कि आप दो अगीसने कर आ डगा रिए तो शुूरू में देडिए मनसूद है नहीं किस तरह से नहीं करना था पहले शरीयत में असर यही है जमा कर दो जिसके कुरान में पुरॉण में जमा करते हैं वो तद्वीव बात में लेक्ट आए, कि मौन इसन कहते हैं कि मिनमने पहले जमा करने है ताके नो दो फिता हम उरेखे दूसरा हम बात कर रहें कि हुजजद के लिपास करें जनी किस हदीश प्रहां होगा, किस पर नहीं होगा, ये तो हम इसे पास कर दो अब ये कौन सी अधि? सुजद है, माइडिंग है, ये लिशी यह आपाने से जाम सको घीन के दों पर कुबीर करें रलेख अधिस सही है, रलेख हसंन है सही जी आगे दो किसमें, बिelsाति ही और ले लवा ही अ, और लेवा ही उ यह सबसे दुनियानी कहस है, नहवर जिसी कहते हैं, Central Idea इस तूरी वसूल हमीज कहते हैं, सब यहां से निकलता है, यह आइडिया अगर आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया, और अब हर जो मुस्तला है, हर विस्तिला हर जो तर्म है, यहां से निकलता है, वो यहां से निकलता है, अगर आप इससे जोड सकते हैं, इसके विर्द उसको गुमास करते हैं, उसको भी हम देखें कि कैसे हर अटाप में इसके विर्पूम्टी है, तो सरी लिजाती, इसकी पांच शराइब, पांच कंडिशन्स हैं, अगर किसी resultado पांच इसकी पूली हो रही हैं, तो हम कहते हैं यह सरी है, थार्थी बड़ पर सरी में अगर पहनए, यह सब्सके निकलता है, तो अब यह जो हसन लिजाती है, अगर इसके तोग बढ़ जाए तो थिर्द, negócio है, तो फिर आप इसको कहते है यहां सही लिगाई हसल लिगारी उसको कहते हैं यह बेसिकली रवाइप जहर को जहीफ है लेकिन इसका जौफ शदीद नहीं है जब एक जहीफ रवाइप उसके तुरुख बढ़ जाएं यानि को कही तुरुख से आजाएं मुखलिफ सनदों से मुखलिफ तरीपों से आजाएं पिर आप इसको कहते हैं यह अशल लिदैनी लोगी है अब यह जईफ प्रिस अधिजाज हो गी है लेकि इसमी भी आप यह कहींगे यह एक तोछी से गहर रखता है बिसमी आप इसके अन्फास थाभिद नहीं करेंगे आप इसका माना थाभिद करेंगे आप एक यह रवाइद मानन साबित है क्या लफज लेयाना आप रवाइद जईएफ है ना लफज में तो आप लफज उस तरह से साबित नहीं हो रहा है कि इदिवियुरी एक रावी ने जब इसको नगल किया अपपज हो तो वो अलफाज जईएद है लेकिन मानन वो बात तुसर भी गयान कर रहा है तो मानन हम लेगे इससे तो माना ने कर रहा है उबराल एक वो मख्मूम में अंडर्स्टेंडिंग डिवेल्प हो लिए है इन जईए भजी सबसे चाठपान से हम कहले कि तो मजूमी माना जैको साबिस है उसको कहते है हसनलियाए हशन लिएजी में माना साबित है लफज साहित ही नगी सिद्दला ने करें तो यह इसम lद के लिमेए हबना कलि आपे चले है इसके बाद आए कि अब डिसक्स पर करेंगे बर्बूद से नहीं इसको के भी जहीर को कि इसके मुदूद भी आ जाता है क्यों करें इंचालला हमारे ये चेप्टर को कमन होगा तो उसके बाद से हम एक टेक्स को चुछ करना होगा है अतियब अलमिनाथ यहीर आए को मा अचान जान होगा ही ज़ीज है कि प्रसजर है कि यहीर आप उसके बाद भी कि यह लोगोमिनाथ आप करेंव हवागाद इस सुर्फ אז व्हां भी एक तक और हम स्कार दिया है यह मर्दूर्थ की किसम पाढ़ लेकिए तो यह मरण चार्फूर मरण बढ़ गए। पिर हम उन्मुटा इस बकाईरा उसके पाईदा उसके बढ़ लेकिए। एक बाहस अगर बहस बाहस पोचोगी इस यह फाल शुन्राट में साथगे। इसके मर्दूर्थ की पाइस काफी लगी थोड़ी है जिसमे अपने जहीर की किसमे साथी की सथरा बीज बीज़ी में इसके बारे में इसके बारे में करेंगे। इसके बारे में सबसे आपशनाद है। इसके बारे में इसके बारे में जहीर में करेंगे। इल्मिल हदीख पर पुसुले हदीख में लैंगे। इंसमें लकर बॉन कंड़रद है। रसूल नहीं के किताबों के तरक निक टौरें मुंग आ ही उलम-धिस जैसे। रसूल नपसीर और पलाइव के रिजए। इल्म-धिसमि नबाये कहरें के लाएत के लराइत कहरें निन्ही हदीस जब नकल होती है तो उसके नकल होने में कोक्छ होए है मतलब इलम और हदीस में बहुत सारा बिदूब करिकी सब केहने करी छोट-छोटे उतुम taught people तो पिर हर इल्म अपने तोल पे के लूप पन बन रहे। किह हमपाण के लिदा गिराए करेते हैं हदीस को समझने, समझने के अदिवार से, हदीस की रुवायत के अदिवार से, हदीस को रुवायत करने की दो आदाब हैं, यह कुराइन बदिया, आदाब आदाब अदाब मुखनिस हैं, मलब जो अदिवार से, हदीस के लिए क्या आदाब हैं, जो मुखनिस हैं, उसके लिए क्या आदाब अदाब हैं, मैं हम करना हैं एक इसमें पास आजाती है, कैफिए इस कैफियत के साथ आप पर रवायत ने करने हैं, एक इसमें पास आजाती है, को रुवायत करने हैं कुरू को ताहमुल वलाद, अदा, ताहमुल कहते हैं, हदीस को देना, ताहमुल रखाने से हैं, अदा करना यादू, यदि मुहदिस जब हदीस देता है, तो इसको ताहमुल कहते हैं, जब आके नकल करता है, तो इसको अदा कहते हैं, पुराने मजीद में लफज हैं, तलक्त एमफ़ी ने हो वक्तार पारी जब खृmember Newram चीब लेता है तो उसको तलब्ती करने. क्योंकि वह अलफ ले रहे हैं और फिर अलफाज की दिलावत होती जहां भी माना ले रहे हैं माना को हने का तहमुल रादे और तिभा रहे हैं फिर आगे उसमाने की अदाईगी करता है उत्अहम्मल और अदा और इसे करा से तोनों को तस्नीफ भी है तस्नीफ इन आहादीस आहादीस को तस्नीफ करने के मुफले फ़रीके हैं जवामे ज़िजी की जामे किताब मुसनन की है, मुसनन की कैसे मोतकी जानी जामे किताब करा सुनन की कि делать सुनन की आपकी भी वत्जिए डिराइट मिद दूचीज़ है सनन के डिराइट या सनन को समझना और मतन अब को समझना अबलों देखिए कि वीक इसवीश एक इसमताल है यहां सनग को समझेने के लिए जो एक है, मुस्तलव अधीश के एक लिम है वो मुस्तलव अधीश के रुप्ति लिम है, इसके सबसे बड़ी जो वासर वखबर की बास है हम बेसिकलि उसका मुदालिया करें एक और बड़ा इन जो है उसमें मुस्त बड़ाई को वाइड़ जर्ह वद्दाली इसज करें भवाईडर्फ जर्ह वद्दाली मुस्तवर गवें जर्दाली मंदी लगाना है क्याल बड़ाई को इन रप अक जुखगड़ा है उसको कहना तिन नहीं हम एक अढ़नागे इसी तरह इती एम है खिल्मु तरनी तख्रीच व गिरासतु असानित। रखाली की तफ़ीश करें। तफ़ीश करें। अगर आपको आपके रखाली की तफ़ीश करें। पुरा जजाल-ए-हदीस, जिन उनने अहदीसे बियान की हैं, लागता में उनकी वायोग्राफी, उनके आहवाल मुदवन कर दिये गए हैं, जिसलिए इमाम-जाभी ने दिये यह और जिये हैं, ते इनने तिलर उन हदीस, हदीस के तर जो मौफ़ी चीजे हैं, पोशीदा आधिस के वो अद्वाद जो गरीब हैं, नादिर हैं, उनके मानी की पास है, मुफ़्तलक अल्हादीस, वो अदिजीदी आपस प्टड़ा जाती है, मुश्किल अल्हादीस की निए, और इसी दाएसे इल्हाल उल्हादीस, मतब में जो इल्हाली होती है, यह सब तो किया है प्रूल की ताफी सारे उल्हादीस है, तो हम इचादा इन जो आए से इंगी तो आए गरेगा ताधिन तो प्रेमों की ताफूरीश को पिर शाठीस करा है, चलिए हाज के डिकाना काथी सब्सक्तिती है, इसालव होगादीस है